दोस्तों welcome back to another tech video. आज बात करने वाले हैं smart TV versus Android TV. बहुत सारे लोग ये एक सवाल पूछते हैं कि Android TV और Smart TV में क्या डिफरेंस है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं sachin gill और आप देख रहे हैं Seven Sense Tech. तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं स्टैंडर्ड टीवी से, यानी कि स्टैंडर्ड टीवी वो होता है जिसमें टीवी में आपको कुछ भी ऐसा फीचर्स नहीं मिलता, डायरेक्टली आप सेटअप बॉक्स लगा सकते हैं या आप दूरदर्शन जो डायरेक्टली अपने एंटीना से कनेक्ट करके उसमें कुछ भी प्रोग्राम देख सकते हैं जो लाइव चैनल पे चल रहा होता है, तो वो स्टैंडर्ड टीवी होता है। उसमें आपके कनेक्टिविटी ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे एंटीना के लिए मिल जाता है, आरएफ कनेक्टिविटी मिल जाता है, ऑडियो आउटपुट के लिए ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो ये होता है स्टैंडर्ड टीवी। फिर आता है तो Smart TV. Smart TV में क्या होता है, स्टैंडर्ड टीवी वाले सारे फीचर्स होते हैं, कुछ कनेक्टिविटी ऑप्शंस और बढ़ जाते हैं, जैसे कि ईथरनेट ऑप्शंस आपको बढ़ जाता है, ब्लूटूथ बढ़ जाता है, वाईफाई बढ़ जाता है और यहाँ तक कि एचडीएमआई पोर्ट भी बढ़ जाती हैं। बट उसमें क्या होता है, एक अपना यूजर इंटरफेस होता है, ओएस होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम जिसको हम बोलते हैं। जैसे आपने लैपटॉप या अपने टैबलेट में देखा होगा या कंप्यूटर में देखा होगा, तो ओएस एक होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम उसमें इंस्टॉल करते हैं, तो बहुत सारे फीचर्स ऐड ऑन हो जाते हैं। अब Smart TV जैसे कि टीजन ऑपरेटिंग सिस्टम ले लीजिए जो सैमसंग का है, एलजी का वेब ओएस ले लीजिए या विदा ले लीजिए तोशिबा का, तो इस तरीके से जो अपने इनके ओएस होते हैं वो एक तरीके से Smart TV कहलाते हैं। अब Smart TV में क्या-क्या फीचर्स हो सकते हैं? Smart TV में कुछ भी फीचर्स हो सकते हैं जो कंपनी प्रोवाइड करेगी। अगर सैमसंग खुद कंपनी प्रोवाइड कर रही है कुछ भी ऐप बना के, तो वो कर सकते हैं। तो Smart TV में आप दूसरे डिवाइसेस से कनेक्ट भी कर सकते हैं, जैसे आपका वाईफाई से कनेक्ट हो गया, आप वॉइस असिस्टेंट भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप उसमें कर सकते हैं, एक दूसरे डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं थ्रू द वाईफाई और ब्लूटूथ। और यहाँ पे आप दूसरे डिवाइस वैसे भी कनेक्ट कर सकते हैं through the wire, HDMI cable के थ्रू। तो यहाँ पे Smart TV में ये सारे फंक्शन मिल जाते हैं। तो Smart TV में एप्लीकेशंस भी डाउनलोड कर सकते हैं, बट वहाँ पे एक लिमिटेड होता है कि एप्लीकेशन आपको इतनी मिलेंगी तो आप उतना ही चीज़ें कर सकते हैं। अब Smart TV जो अच्छी कंपनीज के Smart TV यानी ओएस आते हैं तो वहाँ पे अपडेशन देते हैं, बट बहुत सारी कंपनी वहाँ पे Smart TV में एक बार ऑपरेटिंग सिस्टम देने के बाद आपको ओएस अपडेट नहीं देती, क्योंकि वहाँ पे उसको बहुत बड़ा मतलब एक तरीके से डेवलपमेंट इशू होता है और उस पर वो इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहती है, तो वहाँ पे नहीं होती। बड़ी बड़ी कंपनी एलजी, सैमसंग जैसी कंपनियाँ अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए अपडेट्स देती हैं, बट वहाँ पे ऐप्स जो होती हैं वो लिमिटेड होती हैं। तो एक तरीके से Smart TV हो जाता है, बट वो जो आप Smart TV में, एक Smart TV वो होता है जिसमें आप अपनी मर्जी से कुछ भी कर सकते हैं। वहाँ इन सारे Smart TV में आप कुछ भी अपनी मर्जी से कर सकते हो, बट लिमिटेड, मतलब लिमिटेड जो सैमसंग, एलजी या वो ऐप स्टोर में प्रोवाइड करेगा, वही ऐप्स आप डाल सकते हैं। तो ये होते हैं Smart TV. अब Android TV की बात कर लेते हैं। Android TV भी Smart TV ही है, यानी कि वो है गूगल का ऑपरेटिंग सिस्टम जिसे बोलते हैं हम Android TV. जो ओएस है वो गूगल का है, उसे Android TV बोलते हैं। अब वो Smart TV बोले या ना बोले, उसे स्मार्टेस्ट टीवी बोल सकते हैं हम, यानी कि जो Smart TV है उससे भी स्मार्ट वो। क्यों? क्योंकि गूगल उस पर हर समय जो है कुछ ना कुछ डेवलपमेंट करता रहता है, अपडेट करता रहता है अपने ओएस में, Android TV ओएस में कुछ ना कुछ अपडेट करता रहता है, जिससे कि जो लोग हैं देखने वाले उनका यूजर एक्सपीरियंस जो है बहुत ही कमाल का हो जाए, उनको अपने उस टीवी में जो चीज़ें देखना चाहते हैं वो मिल जाए, प्लस उसमें और भी चीज़ें मिले, फ्यूचरिस्टिक चीज़ें मिले। मान लो आज कोई टीवी में आपके नहीं है, बट कल एक साल बाद वो चीज़ वो विजिबल हो और उस पर आप अपने Smart TV पे चला सकते हैं। तो Android TV में अपडेशन चलते रहते हैं, वहाँ पे प्ले स्टोर भी है और प्ले स्टोर पे बहुत सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं, हज़ारों में एप्लीकेशंस हैं और आगे चलते वहाँ पे एप्लीकेशन डलती रहती है। एंड्रॉयड सबसे अच्छा क्यों माना जाता है? क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे डेवलपर्स जुड़े हुए हैं, बड़ी-बड़ी कंपनी डेवलपर्स की जुड़ी हुई है और वहाँ पे वो ऐप्स बनाती हैं खुद से और प्ले स्टोर पे डाल देती हैं, जिससे कि टीवी पे आप इंस्टॉल कर सकते हो। तो वहाँ पे ऐप्स बहुत ज़्यादा हैं और आने वाले टाइम में अपडेट आती ही रहेंगी और गूगल भी डायरेक्टली उस पर काम करता रहता है हर समय, जिससे कि टीवी का एक्सपीरियंस बहुत लाजवाब हो। यहाँ भी आप दूसरे डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे अपनी वाईफाई कंट्रोल कर सकते हैं टीवी के थ्रू, अपने स्पीकर्स टीवी के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं, लाइट्स टीवी के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। ऐप स्टोर आपके नॉर्मल Smart TV जो होते हैं, जैसे टीजन हो गया, वहाँ भी होते हैं, बट वहाँ पे एप्लीकेशन लिमिटेड होती है क्योंकि वहाँ पे डेवलपर कम होते हैं। डेवलपर कम इसलिए होते हैं क्योंकि जो यूज़ करने वाले लोग हैं वो कम हैं, तो वहाँ पे डेवलपर अपनी मेहनत ऐप बनाने में डालते नहीं है। एंड्रॉयड बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं तो डेवलपर भी वहीं ऐप बनाता है जहाँ पे यूजर्स बहुत ज़्यादा हों उसकी ऐप को यूज़ करने के लिए। तो एंड्रॉयड यहाँ पे सक्सेसफुल है और एंड्रॉयड के लगातार वर्जन्स अपडेट आते रहते हैं। बट हालांकि कंपनियां, बहुत सारी कंपनियां हैं जो एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करती है, उसमें अपडेट कितना देती हैं वो आपको देखने वाली ज़रूरत है, क्योंकि उसमें एक बार अपडेट देती हैं और देने के बाद फिर नहीं देती। बट बहुत सारी कंपनी अच्छी अच्छी हैं जो अपडेट देती हैं Android TV में भी। तो यहाँ पे Android TV को हम Smart TV ना कह के स्मार्टेस्ट टीवी कह सकते हैं। अब Android TV में आप और भी बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, जैसे मोबाइल को भी कनेक्ट कर सकते हैं Android TV से, गूगल क्रोमकास्ट जैसे फीचर्स देख सकते हैं। Smart TV में भी आप गूगल क्रोमकास्ट जैसे फीचर्स देख सकते हैं, मीराकास्ट जैसे फीचर देख सकते हैं।
बट क्योंकि मोबाइल्स पे भी आपके ज़्यादातर एंड्रॉयड होता है और टीवी में भी एंड्रॉयड, तो उसका जो कनेक्टिविटी है वो बहुत ही सीमलेस है। मतलब आप अपने मोबाइल से कोई भी चीज़ें ईजिली सेंड कर सकते हैं। डेवलपर्स मोबाइल को टीवी के साथ इंटरेक्ट करने के लिए बहुत सारी ऐप कनेक्टिविटी ऐप्स बनाते हैं और जब वो बनाते हैं तो आपका जो मोबाइल है, मोबाइल में भी ऐप इंस्टॉल करिए, टीवी में भी इंस्टॉल करिए, Android TV में, और दोनों से इंटरकनेक्ट करके आप जो है कोई भी चीज़ें ट्रांसफ़र कर सकते हैं, गेम भी प्ले कर सकते हैं, अपने मोबाइल को अपने टीवी का रिमोट बना सकते हैं, अपने मोबाइल से टीवी को कंट्रोल कर सकते हैं, मोबाइल से ही बोल के टीवी पे कुछ भी आप जो है फीचर्स, मतलब मोबाइल पे कुछ बोलिए और टीवी पे वो चीज़ हो जाए या वो चीज़ प्ले हो जाए। मान लो मोबाइल पे आपने म्यूज़िक प्ले करने को बोला और वो टीवी पे प्ले हो जाए, मोबाइल पे आपने यूट्यूब वीडियोस को बोला और टीवी पे प्ले हो जाए, तो बहुत सारी चीज़ें जो है यहाँ पे होती हैं। Android TV में भी आपको सारे कनेक्टिविटी ऑप्शंस मिलते हैं, ईथरनेट, HDMI, CEC, ARC, USB port और वाईफाई, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, सब आपको ऑप्शंस वहाँ पे मिल जाते हैं। तो Smart TV और Android TV में ये डिफरेंस आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो अगर कोई टीवी ले तो Android TV ले, क्योंकि उसमें जो है बहुत सारी चीज़ें आने वाले टाइम में भी आपको मिलेंगी। अगर आपको टॉप फाइव Android TV चाहिए जो बत्तीस इंच, 43 इंच, 55 इंच और QLED TV चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से परचेज कर सकते हैं। बहुत सारी दिवाली पे सेल भी चल रही है, आप तुरंत नीचे डिस्क्रिप्शन से जाके परचेज कर सकते हैं। अब आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहोगा। तो दोस्तों मुझे कमेंट में लिख के बताइए आप कौन सा टीवी इनमें से यूज़ करते हैं। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट में लिख के जरूर पूछेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much. Vande Mataram.
Under pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose?